हाई एप्रिवन हेलो अलकेन पर रहे हैं हम लोग और इसके पहले तीन लेक्चर्स हेलो अलकेन का देख चुके हैं पिछला लक्चर में हमने हेलो अलकेन का प्रिप्रेशन देखा था कि कैसे हेलो अलकेन बनाया जाता है अलकोहल से और रिएजेंट उसमें आ रहाता है हेलोजनकेर से आज हुनों उसके आगे continue परेंगे आज भी हम लोग हेलो और केल का ही preparation करने वाले हैं अल्कोहल से यूजिंग यूजिंग फास्फोरस हेलाइड फास्फोरस हेलाइड का इस्तिमाल करके क्या से अल्कोहल से हेलो और केल का आज पूसको देखिए वह फास्फोरस हेलाइड फास्फोरस हीलाइड और दूसरा होता है फास्फोरस ट्राइड जो अब इसमें से जो फास्फोरस फास्पोरस पेंटा हिलाइट्स हैं, PX5 ताइप कर, ट्राय हिलाइट मतब PX3, फास्पोरस पेंटा हिलाइट्स में जो मुस्ट कॉमन और मुस्ट अस्टेबल है वाज है PCL5, PBR5 और PI5 बनाए जा सकते हैं, लेकिन यह रिलेटिवली बहुत कम अस्टेबल होते हैं, इसलिए इस दों के साथ रियाक्शन पढ़ेंगे नहीं, और PF5 तो एक्षिस्टी नहीं करता है, इसका प्रैक्टिकली जदी देखा जाए, हम लोग पाले भी देख चुके हैं, कि फ्लोरीन के साथ रियाक्शन नहीं होता है जिन्दरी, और बीचरन की वाइडिन रियाक्शन होगा, हाइडिन फर्मिक भी होगा, और हाइडिन इक जो फर्मिक भी होगा, तो PF5 के में बात ही नहीं करेंगे, PCR5 के साथ रियाक्शन कापी प्रिग्वेंच है, अलकोगल का, ये दोनों बहुत कमस्टेबल हैं, ट्राइं हिनाइट की बात करें, तो इसमें भी PCR3, PBR3 और PI3, ऐसे PCR3 अगेंड, ये दोनों के प्रूले में जादा अस्टेबल है, ये दोनों कमपाउंड्स कमस्टेबल हैं, और साथी साथ ये दोनों जो कमपाउंड हैं, PBR3 और PI3, ये पहले से बन करके नहीं रखे होते हैं, जैसे आप लैबरेटरी में कान करोगे, तो आपको PCR5 मिल सकता ह PBR3 और PI3 पहले से बना वह नहीं रहता है, क्योंकि ये दोनों कमस्टेबल कमपाउंड हैं, पहले से बने रहेंगे तो रियाक्शन कर जाएगे, कुछ अदर अस्पिस्टिस का प्रमिशन कर देंगे, तो रियाक्शन के दर्मियां ही बनाया जाता है इं दोनों कमपाउंड क और कैसे तो फास्पोरस का रियाक्शन करवाया जाता है, BR2 के साथ तो ये बन जाएगा PBR3 और उसी प्रकार से इस कमपाउंड को बनाना जाहो, तो फास्पोरस का रियाक्शन आईवरीन के साथ तो बन जाएगा PI3 तो PCN3 अस्टेबल कमपाउंड है, तो उसके लिए हम लोग अलग से कोई वर्क नहीं करते हैं, लेकिंग जो PBR3 है और PI3 है, इन दोनों कमपाउंड को रियाक्शन के दर्मियान ही बनाया जाता है, पहले से ये बन करके नहीं रखे होते हैं और नहीं जाहें कि ये अनस्टे प्रॉइसन करें हेलो अल्केन का फॉर्मिशन करता है, अब पेंता ह्लायाइड फेंटा क में कोई ह्लायइड हो है, और सबसे पहले हम देखें प्रॉइसन करते हैं, तो सबसे पहले हम किनुदी जार होते है कि ये आप अल्कोहलन का именно ही एक्भाटा करवाते हो फास्पोरस पिंटा क्लोराइड के साथ तो प्रोडक्ट बनता है क्लोरोलकेन प्लस प्लस पीव स्यर्थी फास्पोरस ऑक्सी प्लाइड एंड इस एक्वेशन यहीं से पर समझने के लिए इस रियाक्शन के मेकनीजम की ओर जाये हैं कि क्या से अलकोहर प्लस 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 इख रियाक्शन करके क्लोरोलकेन की फॉर मैं मिंग मैं को अदि प्लस प्लस प्लसितनीति प्लस प्लस आ जो है एक्षोफिण ऑ來了 महीं जो ख आशेएल औंध मिलंस नह Also और ईकषिर नोलस दूंद मे अशेएल कोपिंजान недophi लॉंगर होता है लॉंगर होने का मत्तब यहाँ एक वीटर बंग है कमजोर बंग है तो जब रियाक्शन होता PCR-5 का अल्गुहर के साथ तो जो कि फास्पोरस पेंटा क्लोराइड में PCR का जो एक्सियर बंड है वो एक कमजोर बंड है साथ ही साथ क्लोरीन का इलेक्ट्रो नेगेटिविटी फास्पोरस से अधिक है तो उस लिहाँ से क्लोरीन क्या करेगा कि इस बंड पेर की इलेक्ट्रोन को विड्रॉ करेगा और ज़दी यहाँ क्लोरीन इस बंड पेर को विड्रॉ करता है तो phosphorus के पास electron की कमी होगी तो यह फासपोरस के पास इलेक्ट्रोन की कमी होगी तो यह फासपोरस के पास इलेक्ट्रोन डेफिसियन साइट क्रियेट होगा तो alcohol में oxygen के पास जो lone pair है या oxygen lone pair इसको donate करेगा तो ऐसा करने के बाद यह हो जाना है R, O एक जिसके साथ जुड़ा होगा रहेगा दो lone pair में से एक lone pair तो फासपोरस के साथ बहुन मनाने वादा है तो बच्चा एक lone pair और अब यहाँ जुड़ा पी और इसके साथ चार सी है ऐसे इस प्लास है तो अब जैदी देखोगे तो इस option के आजाना है प्लस lone pair डोनेट किया है ऐसे भी electron count और दो option का तो एक दो तीन चार पार छे यहाँ count और एक दो तीन चार पार चे electron count हो गया इसलिए एक positive चार और E को यहाँ से Cl- हता है या Cl- चिरू यहाँ अब oxygen एक more electron negative element है कई बार इस बात को discuss किया गया है कि एक more electron negative element पे positive चार्ज होने का मतलब होता है कि वह especially highly unstable है चार्ज तो किसी पे भी हो सकता है और वह unstable भी होगा लेकिन यदि more electron negative पे positive चार्ज है तो वह highly unstable होगा and we well know that oxygen is most electron negative element after fluorine कि oxygen एक highly electron negative element है प्लोरी के बाद सबसे जादे रेक्टों नेकिटिवीटी चीका है तो यदि oxygen के positive charge है इसका मतलब होगा कि यह बहुत unstable compound होगा तो करेगा कि oxygen कि हमां hydrogen के electron को withdraw कर लेगा oxygen hydrogen गवर्ण बहुत जादा strong तो होता नहीं है तो इसके electron को यह withdraw करेगा और we draw करेगा h पे प्लस आजाएगा तो यहां से जो c l minus निकलाता है this one यह c l minus h plus को abstract कर लेगा तो क्या बनने हो रहा है यहां से यह जाना r o के दो रोन कर आगया p यह 4 c l रचाव इसके साथ और यहां से h और c l मिल करके तो देखो यहां जो प्रोड़क्ट बना उसमें से एक साइट प्रोड़क्ट c l का फॉर्मिशन हो गए अब यहां जो अस्पिसीज बना intermediate इसमें अब क्या होगा इसको मुन देख लेते हैं एक जो आखी बना आर हो वह अन प्यूमन कि एस स्यें अब एक बात यांठना है कि जो प्रोड़ ऑफ स्व काहल मीश्ट क्यां और प्रयट है यह दो है बाउट ये यह यह विद्स तो जहां भी oxygen है तो फास्पोरस हमेशा oxygen के प्रतिक बहुत ज़्यादा एफिर्टी रखता है और ही ज़िए है कि आपक्षिन के साथ वाई कस्टेबल और अस्ट्रॉंग बॉंड का फ़र्मिशन करता है तो अब यहां क्या होगा कि यह फास्पोरस oxygen को लेना चाहेगा ऑक्ष प्लॉणुट्स्न रछाइगा यह प्लॉरिं क्योंद के साथ हमता है काती है इक्सियो फाइल इंटरियोफाइल इंटर्णी इलम्गी पैट श्ताइए जूर्म कि युद्धेर्ट स्सेयन बाहतो है क्योंकि अंचिशन कर रहा है कि यह रियक्षन क्यों होता है या स्टेप क्यों प्रोशीट किया तो सिंपल सा रिजन है कि फास्ट पॉरस ऑक्षिन का बॉंड काफी स्ट्रॉंड है तो जब यह बॉंड इधर सिप करेगा तो आरके प्लस आएगा ती जो सियल आ रहा है पॉंड सही मतला एक जो की इंटर्नल निक्लियो फाइल है यह अटेक करेगा इस आरके तो बुझाएगा आर सियल प्लस पी डबल बॉंड को और इसके साथ दिए इस इस प्यों प्रोड़ तो इस तरह से तीनों प्रोड़क्ट बन गए तो सिंपल सा मेकनित था कि कैसे अल्कोहर फासपुरस पेंटाहिलाइड के साथ रियाक्शन करके क्लोरो अलकेन का फॉर्मिशन करता है सिमिलर रियाक्शन होंगी जदि आप पी वीर फाइफ के साथ करवाब पी आईफाइफ क एक्षियाइड के साथ रियाक्शन की कैसे अल्कोहर जो है पासुरस रियाक्शन करके ऐलो अलकेन का फ़रॉशन करता है प्राइगद बीँ बताएं कि जो इस अस्टेबर होता है वो TV 3 अब प्रोडक्ट तो से मनेगा जो PCL5 पर आप फस्ट है क्लोरवल के तो यह PCL3 के भी बनेगा क्लोरवल के लेकि साइड प्रोडक्ट में अंतर होगा साइड प्रोड़क में अंतर हुआ इसके लिए अंकोहल का तीर मोल रियाक्शन करता है PCL3 से तो तीर मोल क्लोरो अलकेन प्लस H3PO3 इस फास्पोरस इसे साइड प्रोड़क में अंतर हुआ फास्पोरस इसे PCL5 के साथ है प्लोरो अलकेन था है साथ में साइड प्रोड़क हा POCL3 SCL लेकिन जदि आप PCL3 से रियाक्शन करवाते हो यां PBR3 से प्रोको तो यहां क्लोरोलकेन, ग्रोमोलकेन, आयडोलकेन डिपेंड करेगा हिलाइड इस फास्पोरस से यह सब में पॉंगा है आइधर आप PCL3 से रियाक्शन करवाओ, PBR3 से रियाक्शन करवाओ, यार PI3 से रियाक्शन करवाओ साइड प्रोड़क्ट हमेशा यही बनने वाला है, हस्पोरस के से तो बस इसमें याद रखना है कि अल्कुहल का तीमों से रियाक्शन है, और इंपोर्टेंट में प्रोड़क्ट से नहीं है, साइड प्रोड़क्ट, एक्जाम में जब कुश्चन आता है इससे, तो साइड प्रोड़क्ट पर जाना फोकस किया जाता है, क्योंकि पेंटा हिला तो देखें कैसे रियाक्शन होता है इसका, मेकनिक्ट की यदि बाप करें मेकनिक्ट की, तो अल्कोहल का एक मोलकी लिए रहें में प्लस PCL3, PCL3 का तो प्राइगोलंक विरामिला दस्टर होता है, आमोनिया की जैसा, और फास्पोरस के पास है एक लोन पेर, तो अभी देखेंगे तो फास्पोरस के पास कोई इलेक्टोन डेफिसियन्ट साइड तो है नहीं, इसका अप्टेंट जो है पुरा है, लेकिन इलेक्टोने के लिए विए जो कि लिए साइड होगा, और फिर यां अलकूहल में तो ऑप्टेंट के पास लोन पेर ही, लोन पेर से यहां टैक करेगा, और यदि ऐसा हुआ तो पुछ इस यह पास कुछ इस लाइब ने वारा है, यह जो CL- है यह CL- अब hydrogen पर अटैक करेगा कि R पर अटैक करेगा तो इसके पहले जो फास्पोरस पेंटा-इलाइट के साथ यह एक्सन देख रहे हैं तो उसमें तो hydrogen पर अटैक करता था तेकिन इस बारी जो है यह hydrogen पर अटैक ना करके करेगा क्या से अटैक करेगा देखते हैं तो सबसे पहले तो oxygen का यह है ज्यादा और उपर से पॉजिटिव चार्ज भी है तो है यह पर क्या जाना है पॉजिटिव चार्ज आएगा तो यह पॉसिबिटी है कि आस्पोरस अपने लोंपेर्स इसको लें तो यदि ऐसा हुआ त दो लोंपेर आगया पॉसिव चार्ज खतम भी सी एए इसके पास जूड़ गया है चरण अब यह पॉसिटिव आ गया इसके साथ फास्थोरस के साथ अब फिर से कि फास्थोरस ऑक्षिजियन का बॉंड तो काफिर स्ट्रॉंग है और काफिर स्ट्रॉंग पॉंड है तो क् इसका होजाना है कि बाहर हो जाएगा आर सीय और यह बनेगा पी डेबल ओन ओ एच और इसके साथ दो सीय तो टोटल तीन मोट्स बनते हैं क्लोरोलकेन का एक मोट तो बना लिए अब यहां इंटर्मीडियर प्रोड़क्ट अभी बचा हुआ है दो मोट्स और इस वन कि पी इसको ऐसा रिखा जाया डबल ओन को सीयल और एच अगेन अन्पोर का दूसरा मोलेक्ट्यून जो है यहां रेडियर तो फिर से क्लोरीन इलेक्ट्रों को भी ड्रॉप करेगा पीसियल कॉन का जो इलेक्ट्रों है हाई एलेक्ट्रों नेगेटिविटी के चलते इलेक्ट्रों नेगेटिविटी साइट लिएक होगा तो फिर से यहां रेक्ट करेगा और फिर से ज़दी अटाइक किया तो यह क्या बन जाएगा फिर बन जाएगा पी डबल ओन को सीयल एच और यहां हो जाना है ओ और इसके साथ एच और ऑक्सिजन पर जाना है अच्छे से तो इसवार किसे करें कि एक तो इस वार कि इस बार कि आपके करेंगा कि जो और है यहां वहाँ तो तो रहेंगे और दोड़ेंगे निस पर इस पंड को को यहां से तोड़े एलेक्ट्रों देश को तो यहां से क्या प्रोड़क्ट बनने वाला है कि यहां से प्रोड़क्ट बनेगा सकते हां रॉस प्लस यह पी डावल गों को और दूसरा मोल बनाए एक मोल यहां बना अभी ले एक इंटर्मीडियेट प्रोडक्ट है और अल्कोहल का एक मोल और बचा हुआ है तो अब फाइनल रेक्शन जो है फाइनल अस्टेप कि यह जो इंटर्मीडियर प्रोडक्ट बच रहा है ऐसा अगेन अर्पोड का अगला मॉनिकुल जो है इससे रियाक्ट करेगा और फिर से यह ग्लोरी पॉंड का एलेक्टूर भी ड्रॉप करेगा ऑप्षेन अपने लॉन से फिर दूरिया ओ एज पॉजिटिव चार्ज एंड इस वन इस पार फिर से आर और वो का बॉंड कुटेगा ऐसा आर के प्लस आएगा ति जो स्टीयर माइनस यहां से आटा था यह अटकर देगा तो क्या बन जाना है आर स्टीयर तीसरा मॉर बन गया प्रोडक्ट का और कि एदर क्या वना तो इसमें अलग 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 स्टेप्स में रेक्शन हो रहे हैं तो सब में में वही है कि पील का ब्रेक करेगा कई रीजन है pcl का bond वीट होता है chlorine का electro negativity जादा है तो फोघर पीसील वॉन का जो electron है उसको हमेशा withdraw करना चाहेगा और ऐसा करने से जो phaspizar Creek Leiquant deficiency क्रियेट नहीं होता है उस elektron deficiency को maintain करने के लिए alcohol है जिसमें oxygen के पास alexion आपना roll पे रहा है से फासफोरस को देगा। रीजन है उसका कि ऐसा करने से फासफोरस oxygen का बांड बनेगा और बताये कि फासफोरस oxygen is a very a stable bond very a strong bond तो उस रीजन से जो है अल्कोहल में जो ऑक्सिजन है वह हमेशा अपना लोन पियर देना चाहे गा किसको वार्ण सब्सक्राइए, तो यहीं थी, मैं, तिनों में यहीं बार के इक यह करते प्रेक्षाव, फास्फफोरस क्लोरिंग का बहुता है, विदा अल्कोषन में ऑक्सिजन के साथ ऐसो डंते जा रहा है, तो इसे मेकरिक को समझना ज्यादा इंप्ल सा रियाक्शन कंप्लीट करने आगा तो बस ध्यान रखना है कि PCL5 के साथ जो साइट प्रोड़क्ट बनेगा वह बनेगा वह प्रोड़क्ट फीज़ और प्रोड़क्ट बनेगा वह प्रोड़क्ट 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 दों में बनने वाला है साइड प्रोड़क्ट यहां मनेगा प्रोड़क्ट इसपल प्लस्सकों आप्प्रोड़क्ट प्रोड़क्ट लिया गया था आक प्रोड़क्ट में धिया हुआ है क्योंकि प्ρέक् Leon भी आप सोचाँगे तो एक प्लेया है यह जाता कू आप में अस्टैण्ड कंसिदर कर वे एक मोर्मॉलोकुल का मतलब हुआ इतने हैं मोलीकुल्स तो दो आर्केण की क्या बात करें तो राक्षन प्रैक्टिकल नहीं तो इस इसको सोच रहा है अब एक लास्ट कि तरीका अलुकोह से हैलो अलकेन बनाने का और वाद ही मेली क्लोराइड के थायुनाइल क्लोराइड का इस्तेमाल करके कैसे थायुनाइल क्लोराइड का इस्तेमाल करके जो है हम लोग क्लोराइड के नाएंगे तो फ्रोम अन्पूर से यूजिन यूजिन थायुनाइल क्लोराइड थाईवायल क्लूराइड हमें बोलते हैं SoCl2 थाईवायल क्लूराइड यहां भी यह दिर एक्शन देखोगे तो अलकोहल का रियाक्शन थाईवायल क्लूराइड से करवाया जाता है एक बेस के पन्जेंस मेर मुझ्ट कॉमन एक और गिनी बेस होता है फिल नी को खीट करोगे तो प्रोडक्त के रूप में जो है क्लोरो अलकेल मनेगा प्लस सलफर डायोकसाइड मनेगा प्लस हाइडोजन प्रोड़ाइड में यह दोनों जो है ग्यासियस प्रोडक्स होते हैं यह दोनों जो है ग्यासियस प्रोडक्स होते हैं और हमें इसा हमनों याद रखेंगे कि यदि किसी रियक्षन में ग्यासियस प्रोडक्ट्स बन रहे हैं तो वह रियक्षन हाइली फेवरेबल होगा और उसका रीजन हुआ कि जो ग्यासियस प्रोडक्ट हैं और वे साइड प्रोडक्ट हैं तो वे ग्यासियस साइड प्रोडक हाइवाइल क्लोराइड इन दब्रजेल्स आफ्या पेस सच आज पिरिडीन तो फॉर्म क्लोरो अलकेन विद दा इवाल्यूशन ओप एसो टू एंड असल गैसे इच नोन अज डार्जिन प्रॉसिस इस रियाक्शन को जो है हम लोग डार्जिन प्रॉसिस के नाम से जानते हैं यह रियाक्शन एक बहुत ही बेतर मेथड है क्लोरो अलकेन बनाने का रिजन की क्लोरो अलकेन प्योर बनता है साइड प्रॉड़क्ट गैसियस है और यदि थर्मोडैमिक पॉइंट ओ व्यूव से देखे हैं अबरोग धर्मोडैमिक के आधार पे तो यदि किसी रियाक्श तो दो तरही के सम्झों कि एक गैसियस साइड प्रोड़क्ट्स हैं यह तो निकल जाए निए क्लोरोलकेन प्योर बचेगा और thermodynamics point of view से देखो तो उस case में gaseous प्रोड़क्ट बनने का मतलब हुआ कि system का entropy बढ़ रहा है entropy बढ़ रहा है मतलब delta s is positive and any process in which delta s is positive means entropy अब इस reaction में मेकनिम्म की बात करें कि कैसे थायोमाइल प्लोराइड जो है अल्कोहल से reaction करके chloro-alkane sulfur dioxide और hydrogen chloride gases करता है असाल सा मेकनिम्म है तो मेकनिक को R OH प्लस S OCl2 एक लोन पिर sulfur के बास बचेगा है अब जदी इसको यहां से देखें तो sulfur oxygen के बीच पॉंड है oxygen का एक को नेगेटी नेगेटी विकिए अब इसलिए sulfur से जा रहा है तो उसे साथे जदी इस bond के लेक्रों का oxygen withdraw करता है तो sulfur के पास लेक्रों deficient site create होगा तो यह oxygen अपने लोंपेल से इस पे अटाक करेगा और यदि ऐसा होता है तो यह आर ओ एक्ष और इस ओ प्यादाना है नेगेटी चार्ट सी एल यहां एक पुछेगा सलफर का बॉन में कोई फर्क नहीं पड़ा है चारण यहां भी सलफर की है दो इलेक्रों इधर मनेचे और यहां भी वह यहाल है सलफर की कोई चार्ज डिवलप नहीं होगा इस ओ पर माइनस और इस ओ प्यादाना है प्लस अगें और इलेक्रों नेगेटीव ऑक्सिजन के पॉजिटिक चार्ज अनस्टेबल हाइड्रोजन के एलेक्ट्रों को विड्रॉप करेगा करने से यह दाना है आप वो एस ओ पर माइनस चार्ज ची इल और यहां से एच प्लस बहाद निकला अभी जो ओ प्यमाइनस से वापस इसको सर्फर के साथ सिप्क रहें इंदर सर्फर आप्शन का नभर मौन बनेगा तो एक शर्फर यहां से निकलेगा और जा करके मतलब ओवरॉल यहां से बहाँ हुना है स्च को तो जाएगा आर ओ एस डवर प्योंग को और यहां बचा स्च कि एक लोट पर बचा होगा रहा है अब यहां जो है ना यहां जो अस्पिसीज बना अब यहां क्या होगा गहां लुट लगेगा असंट प्रणफ से जिसमें इंटर्नल निक्रियो फाइब वाइब इंटर्नल निक्रियो फिक सब्सिट्यूशन रेक्स्याइब क्यासे होगा जैसे हमने बताया कि asporus oxygen का bond काफी अस्टेबल और स्ट्रॉंग होता है उसी पड़ाद से surface oxygen का का भी bond काक्यु स्ट्रॉंग और स्ट्रॉंग होता है तो इत्याद करेगा कि oxygen के bond को लेगा या oxygen इसके साथ bond बनाना ज्यादा प्रीफर करेगा सब्सक्राइब करें तो इसके साथ बॉन और इसी केस में इसी स्पिसीच के अंदर या स्टीयल माइनस के रूप में जाकर करें पर हाथ तो यह हो जाना है RCA प्लस दिस्वनी-SO2 नहीं डबल पॉन को और एक और डबल पॉन को बन जाएगा एक लोन कर बचा उड़ा जाएगा मतली हुआ प्लोरोलकेन बन गया और से इसली बन रहा था वही तो तीन प्रोड़क्त है इसे जा सकता है कि अल्पोहल का रियक्शन जो थाइमाई प्लोराइड के साथ होता है वह किस पतार का रियक्शन है सब्सक्राइब करने अधिकर्ण को तो यह एक समय एक एक्शन का इक जांपर है जिसमें इंट्रॉनल निक्ली ओफाइड है वहीं जो है निक्ली पर अब्रस पर अटैकर के जो है खुरो बनाने का एक्जामिन समयर्टी रियक्शन अता भी है तो सिंपल सा कंप्लीट करने आ तो साइड प्रोडक्ट को याद रखेंगे में प्रोडक्ट तो रिएजेंट देखर के ही पता चल्दा का है कि जैसे मांदो वेजेंट दिया हुँ रहेगा एसो और यहां यहां यह दिया हुआ रहेगा एसो स्यल्टू पीरिटी में इस हीट तो वेज के जगा हम रोको करना है सियल तो पीरिट है आप बोलोगी कि प्रीडीन आप ने लिया वेकरिज में इसको इन्वर्ट भी नहीं किया तो प्रीडीन यहां बेस का काम कर रहा है वेकरिज में इन्वर्ट नहीं होगा क्या कैफिश नहीं है बेस नहीं जर्वत हुआ तो रियक्षण में जो साइड प्रोड़क्ट बन रहे हैं S2O2 और StL यह दोनों हैं तो गैस लेकिन एसीडिक नेचर के हैं सरफर डाय औक्साइड एक एसीडिक अपसाइड है तो चुकि acid products बन रहे हैं as a side product in this reaction so maintain the neutrality of reaction medium base is taken gaseous product side product acid nature के हैं reaction medium को neutral रखने के लिए base लिया जाता है ताकि base or acid बिल करके neutralized रदे medium को ऐसे product का इल्ट्रा बरता है side reactions होने का possibility जो बहुत कम होता है तो इस तरह से जो है कैसे हम लोग alcohol से हेलो अलकेन बनाएं लिए using phosphorus hyalide and thionyl chloride इसको देखें हम लोग notes में वी जो है mention है वहां से आप लोग देखोंगे अच्छे से तो समझ में आ जाएगा और भी method से हेलो अलकेन बनाने का और कौन कौन से method से उसको आगे कलेक्चर में मुल देखेंगे दन्यवाद झाल